Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूं class 11th की जो आपकी woven words बुक है उसका एसे नंबर 2, और आज कवर करूंगी इस एसे की summary and understanding the text के कुछ important question and answers. Essay number 2 है आपका my three passions. Okay, अगर आपने मेरे इसका एक्सप्लेनेशन का वीडियो नहीं देखा है तो जल्दी से जाइए और देख के आइए ताकि आपको और इजीली कनेक्ट करने में आपको ईजी रहे। So let's begin with the summary of the essay. अब समरी स्टार्ट करने से पहले मैं आपको पैशन वर्ड का मीनिंग बता देती हूँ कि पैशंस क्या होता है। किसी इंसान की लाइफ में पैशन होता है, यानी कि कुछ करने का जुनून, किसी चीज़ को करने की बहुत स्ट्रॉन्ग फीलिंग कि नहीं मुझे तो ये चीज़ लाइफ में करनी है, तो वो उसके पैशंस होते हैं। अब स्टार्ट करते हैं हम हमारी summary. The essay My Three Passions written by Bertrand Russell talks about the three passions that he desired all his life. तो जो आपका एसे है जिसका नाम है my three passions, जिसके राइटर हैं bertrand russell, ये क्या बात करते हैं इस एसे में? तीन पैशंस के बारे में। इनकी लाइफ में इनके कितने पैशंस थे? तीन पैशंस थे जो इनको, जिन्होंने अपनी पूरी लाइफ इन्होंने डिज़ायर करी, यानी इच्छा रखी कि मेरे ये तीन पैशंस मुझे मिल जाएं। क्या है वो तीन passions? He aspired for love, knowledge and pity for the sufferings faced by the humankind. तो इनके तीन पैशंस थे, लव यानी इनको अपनी लाइफ में प्यार चाहिए था, दूसरा इनको चाहिए था नॉलेज यानी कि ज्ञान चाहिए था हर चीज़ के बारे में जो इनको नहीं पता है, और तीसरी इनको फीलिंग चाहिए थी पिटी के बारे में। पिटी यानी इसको हिंदी में कहते हैं दया, दया भावना। तो इनके अंदर वो दया भावना की इनको फीलिंग चाहिए थी उन लोगों के लिए, उन ह्यूमन काइंड, उन इंसानों के लिए जो क्या फेस कर रहे हैं अपनी लाइफ में, बहुत ज़्यादा सफरिंग्स, पेन, तकलीफ, पीड़ा। ओके, तो ये तीन फीलिंग्स जो थी इनको चाहिए थी अपनी लाइफ में, और यही इनके तीन पैशंस भी थे। Bertrand Russell discusses that in the beginning the first thing that he desires is love. तो हमारे जो ऑथर हैं वो क्या डिस्कस करते हैं कि सबसे पहली चीज़ जो इन्होंने डिज़ायर करी थी, जो इन्होंने इच्छा रखी थी, जो उनका पहला पैशन था पाने का, वो था लव। सबसे पहले इनको अपनी लाइफ में लव चाहिए थी, यानी कोई पार्टनर चाहिए थी। He was of the opinion that because of love he could eliminate loneliness and sufferings from his life. तो इनके ये ओपिनियन, इनके ये व्यूज़, इनके ये विचार थे कि अगर लव इनकी लाइफ में आ गया तो ये अपनी लाइफ से सारा लोनलीनेस यानी सारा अकेलापन एलिमिनेट कर देंगे, यानी कि हटा देंगे। एंड जितनी भी लाइफ में ये सफ़र कर रहे हैं, जितनी भी तकलीफ़ें ये झेल रहे हैं अपनी पूरी लाइफ में, वो सब ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि इनके पास एक पार्टनर आ जाएगी जिससे ये अपने फीलिंग्स शेयर करेंगे, अपने इमोशंस शेयर करेंगे और इनकी लाइफ में लव की एक फीलिंग क्रिएट हो जाएगी। तो पहली इनका पैशन तो ये था।
The second thing that he desired was knowledge. अब दूसरा क्या पैशन था, अब लव मिल गया इनको, अब दूसरा पैशन क्या था इनका, नॉलेज, कि अब मुझे अब मेरी लाइफ में क्या चाहिए, ज्ञान चाहिए। Which everyone seeks in their life, और हर इंसान अपनी लाइफ में ये चीज़ सीख करता है, यानी कि ढूंढता है। नॉलेज, ज्ञान, पढ़ाई लिखाई से आता है। Bertrand was always eager to gain understanding about the things which he had not know. तो बर्ट्रेंड जो हमारे ऑथर हैं, जो राइटर हैं, वो हमेशा बहुत ईगर, बहुत इच्छुक रहते थे कि इनको अंडरस्टैंडिंग मिले, इनको नॉलेज मिले उन सारी चीज़ों के बारे में जो इनको नहीं पता है। तो इन्होंने Pythagorean power, Pythagoras principle theory, जो मैथ्स का कॉन्सेप्ट है, इसको भी समझने की कोशिश करी, जो कि बहुत डिफिकल्ट होता है। तो बहुत से ज्ञान इन्होंने अपनी लाइफ में प्राप्त किए और ये खुद भी एक फिलोसोफर थे, काफ़ी डीप थिंकर भी थे। Following his desire for love and knowledge, he talks about pity, which transports him to the real world from heaven. तो ऑथर बोलते हैं कि लव एंड नॉलेज, ये दो पैशंस पाने के बाद ऐसी फीलिंग आने लगी कि मैं कहाँ पहुँच गया, हेवन में, यानी स्वर्ग में पहुँच गया। लेकिन जो मेरा तीसरा डिज़ायर, जो मेरी तीसरा मेरा जुनून, मेरा पैशन था, जो कि था पिटी, यानी लोगों को, लोगों की दुख तकलीफ देखकर उन पे दया करने की जो फीलिंग है, ये जो फीलिंग है मुझे समझो हेवन से नीचे वापस अर्थ पे खींच आती थी, क्योंकि इनको ऐसा लगता था इनके कानों में आवाज़ें गूंज रही हैं कि बच्चे रो रहे हैं भुखमरी में, बूढ़े माँ बापों को उनके बेटों ने घर से बाहर निकाल दिया है क्योंकि अब वो बूढ़े माँ बाप उन पे बर्डन यानी बोझ बन गए हैं। लोगों की चीख पुकार, दुख और तकलीफ़ों की जो गूंज, जो एकोज, जो आवाज़ होती थी इनके कानों में गूंजती थी। इस वजह से ये जो हेवनली फीलिंग में थे, लव एंड नॉलेज प्राप्त करके वो हेवनली फीलिंग से वापस नीचे अर्थ पे ऐसा इनको लगता था कि मैं उतर आया हूँ और इनके साथ इनकी दुख तकलीफ़ों में हूँ। कम तो कर नहीं पाते थे इनकी दुख तकलीफ, बल्कि खुद भी सफ़र ही करते थे, यानी और परेशान होते थे। लेकिन फिर भी ऑथर को ऐसा लगता था इन दी एंड, आखिरी में उन्होंने ये कंक्लूड किया, ये उन्होंने एंडिंग इस तरीके से की है, ये बोलते हुए by saying that if he is offered he would love to live his life again. यानी अगर भगवान ने उनको फिर से ऑफर किया कि आपको एक और बार इंसानी जन्म या जीवन दान हमें देता हूँ, तो वो हैप्पीली, बहुत खुशीली उनका ये ऑफर एक्सेप्ट करेंगे और ये लाइफ जिएंगे, क्योंकि ये लाइफ उनको लगता है कि वर्थ लिविंग है। यही लाइफ है जहाँ लव, नॉलेज और पिटी होनी चाहिए, ये तीनों उनको मिले और वो अपनी लाइफ से समहाउ खुश थे। Okay, so this was all about the summary and now let's begin with some important questions and answers. तो question number 1, why does Russell call the three passions simple? जब आप ऐसे की स्टार्टिंग पढ़ेंगे तो, अ, रुसेल जो हमारे ऑथर है उन्होंने लिखा है कि मेरे जो तीनों पैशंस हैं, लव, नॉलेज एंड पिटी, ये तीनों ही काफ़ी सिंपल है। तो उन्होंने सिंपल क्यों बोला है इनको?
तो आंसर है every human is driven by a force a passion all his or her life. तो हर ह्यूमन बीइंग के लाइफ में कुछ ना कुछ फोर्स होता है, यानी कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ होती है जो उस आदमी की पूरी लाइफ चलाती है, जो उसकी पूरी लाइफ को ड्राइव करती है। जैसे इनकी लाइफ में लव, नॉलेज और पिटी था, तो ये तीनों चीज़ों ने इनकी लाइफ को कंट्रोल किया था हमारे ऑथर की। हर इंसान की लाइफ में कोई चीज़, फॉर एग्जांपल मुझे पैसे कमाना बहुत पसंद है, तो पैसा मुझे ड्राइव करेगा, जहाँ पैसा वहाँ मैं, ओके, वो वाली चीज़ है। It keeps a person going, और अपने पैशन की वजह से इंसान अपनी लाइफ में गोइंग यानी चलता रहता है, काम करता रहता है उस चीज़ को पाने के लिए। सम डिज़ायर मनी, कुछ लोगों की लाइफ में उनकी क्या अच्छा है कि मुझे पैसा चाहिए। अदर्स फेम, किसी को फेमस होना है, एक्टर बनना है, वो सब चीज़ें। Author's desires that he chased through his life were simple as well. तो ऑथर की लाइफ में भी जो तीन चीज़ें उन्होंने डिज़ायर करी थी, लव, नॉलेज और पिटी, वो भी काफ़ी सिंपल ही थी उनके लिए। For one he wished love and got it too, क्योंकि पहली चीज़ जो उनको चाहिए थी वो चाहिए थी लव, वो उनको मिल गई। He believe that he it brought happiness, उनका ऐसा मानना था कि लव अगर किसी इंसान की लाइफ में आ जाएगा तो उसकी इंसान की लाइफ में हैप्पीनेस यानी खुशी अपने आप आ जाएगी। He got married 4 times, इसीलिए इन महान इंसान ने 4 बार शादी करी, कुछ ज़्यादा ही हैप्पीनेस चाहिए थी इनको। Second, he hungered for knowledge, दूसरी किस चीज़ की भूख थी हमारी ऑथर के अंदर? नॉलेज यानी ज्ञान की। अब लव तो मिल गया 4 4 5 5 बार, अब नॉलेज चाहिए। And of course we all seek for it, और इस और हम सब भी वो चीज़ ढूंढते हैं यानी सीख करते हैं, यानी अपनी लाइफ में ढूंढते हैं कि नॉलेज या ज्ञान की प्राप्ति तो होनी चाहिए। और ये हमें कैसे पता चलता है कि इनको कैसे नॉलेज था? ये एक मैथमेटिशियन थे यानी मैथ्स के बहुत बड़े विद्वान थे, एक लॉजिशियन थे यानी जो भी अपने डिसीजंस लेते थे बहुत लॉजिक सोच समझ के लेते थे। एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट भी थे यानी पॉलिटिक्स में, राजनीति में काफ़ी एक्टिव रहते थे और लोगों की मदद के लिए आगे रहते थे हमेशा। And wrote wrote vastly on philosophy, और काफ़ी लिखते भी थे फिलोसफी के बारे में। एंड कॉन्ट्रीब्यूटेड टू लिटरेचर, और इन्होंने लिटरेचर में, साहित्य में भी बहुत, लिटरेचर में भी बहुत इन्होंने अपना कॉन्ट्रीब्यूशन दिया, जिसकी वजह से इनको नोबेल प्राइज़ भी मिल चुका है। ओके, तीसरी चीज़, third, he shed an unbearable pity for the suffering of the mankind. तीसरी जो चीज़ इनको चाहिए थी, जिसका पैशन इनके अंदर था, वो था पिटी, यानी मैनकाइंड, इंसानों में जो सफरिंग, जो चीज़ इंसान सह रहे हैं, बर्दाश्त कर रहे हैं, उन उनके लिए इनके अंदर एक पिटी की फीलिंग आई थी, कि दया की फीलिंग, कि लोगों को दुख देख के इनको तकलीफ हुई। He took a stand against World War One and Vietnam War, और इस वजह से इन्होंने वर्ल्ड वॉर वन के अगेंस्ट भी ये खड़े हुए, काफ़ी एक्टिव थे। और वियतनाम कंट्री जो थी, जब वहाँ पे वॉर हुई, जब वहाँ पे जंग हुई, तो उसमें भी ये इन्होंने साथ दिया था उनका। तो इससे पता चलता है कि लोगों के लिए उनके दुख तकलीफ़ों में खड़े भी होते हैं। तो बेसिकली जो तीन पैशंस थे उनके, वो तीनों ही इनको मिल गए, इसलिए उनको बहुत सिंपल लगे वो। ठीक, Next, what according to Russell is the importance of love in life? हमारे ऑथर के अकॉर्डिंग लव की क्या इंपॉर्टेंस है किसी की भी लाइफ में, प्यार की क्या इंपॉर्टेंस है? तो bertrand russell is of the opinion that love brings ecstasy in one's life. तो इनका ये ओपिनियन, इनका ये विचार है कि प्यार किसी की भी लाइफ में एक्सटेसी ला सकता है। एक्सटेसी यानी a feeling of great happiness, बहुत ज़्यादा अत्यंत खुशी की फीलिंग किसी की लाइफ में ला सकता है। He believes that the happiness that love brings is so magnificent that he could sacrifice the rest of his life for this joy of few hours. Magnificent word का मीनिंग क्या होता है? एक्सट्रीमली अट्रैक्टिव, बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव। तो ऑथर कहते हैं कि ये जो हैप्पीनेस है, प्यार के आने के बाद आपकी लाइफ में जो ये हैप्पीनेस आ रही है, ये इतनी ज़्यादा मैग्निफिसेंट, इतनी ज़्यादा अट्रैक्टिव है कि कुछ घंटों की खुशी के लिए, प्यार के कुछ घंटों की खुशी के लिए आप अपनी पूरी लाइफ सैक्रिफाइस कर सकते हो, पूरी लाइफ त्याग सकते हो। ये वो खुशी है। It relieves one from loneliness of this world. और अगर आपकी लाइफ में लोनलीनेस, अकेलापन है, तो उससे भी आपको रिलीफ मिलेगा, रिलीफ मिल जाएगा कि चलो अकेलापन ख़त्म, अब कोई मेरी लाइफ में पार्टनर है या मेरी लाइफ में लव आ चुका है। Okay, so this was all about love. Next, why is the quality of pity earth bound while the other two passions are elevating? अब ऑथर बोलते हैं कि मेरे तीन पैशंस हैं, लव, नॉलेज और पिटी, जिसमें से जो मेरे पहले दो पैशंस हैं, लव एंड नॉलेज, ये हेवनली है। क्या है? हेवनली, यानी कि इन दोनों पैशंस को, लव और नॉलेज को पाने के बाद ऐसा लगता है कि मैं हेवन पहुंच गया हूँ, स्वर्ग पहुंच गया हूँ। लेकिन जब मैं धरती पे लोगों की दुख तकलीफ़ों की आवाज़ों की जो गूंज है अपने कानों में सुनता हूँ, तो मेरे अंदर दया भावना जाग जाती है और ऐसा लगता है मैं आसमान के स्वर्ग से उतर के वापस कहाँ आ गया हूँ, धरती पे, यानी अर्थ पे। क्यों? क्योंकि उनके अंदर वो पिटी, वो दया की भावना आ गई, तो ऐसा लगता है वापस धरती पे आ गया उन लोगों की मदद करने। तो ये जो थर्ड पैशन है पिटी, दया की भावना, वो अर्थ बाउंड है, यानी धरती से जुड़ी हुई है, क्योंकि जितनी भी दुख और तकलीफ है वो सब धरती पर है। और लव और नॉलेज पाने के बाद आपको लगता है आप एलिवेटिंग हो गए हो, एलिवेटिंग यानी ऊपर की तरफ, हेवन की तरफ चले गए हो। तो क्वेश्चन में यही पूछा गया है कि ये जो पिटी, ये जो दया की भावना, ये अर्थ बाउंड क्यों है, यानी धरती से क्यों जुड़ी हुई है, और जो बाकी के दो पैशंस हैं यानी लव और नॉलेज, ये एलिवेटिंग क्यों है, यानी ऊपर की तरफ जाते हुए क्यों है, यानी स्वर्ग, स्वर्ग वाली फीलिंग क्यों आती है आपको। तो आंसर है Bertrand Russell had three passions governing his life, the first two being love and knowledge, which elevated him and took him higher to the heavens that great poets and saints have imagined. तो जो bertrand russell है उनके तीन Passions हैं, जिसमें से पहले दो हैं लव और नॉलेज, जो ऐसा लगता है उनको एलिवेट करते हैं, यानी ऊपर हेवन की तरफ ले जाते हैं, हायर एंड हायर, स्वर्ग की तरफ। और वो स्वर्ग का ये फील लेते हैं जो बड़े-बड़े ग्रेट कवियों ने और सेंट्स यानी संतों ने इमेजिन किया है कि हाँ स्वर्ग ऐसा होता है, तो वैसा इन्होंने इमेजिन किया अपने पहले दो Passions को पाके। However, he said that the third one, pity, brought him back to earth, the reality. लेकिन ऑथर कहते हैं कि जो मेरा थर्ड पैशन है, जो कि पिटी, जो कि दया की भावना है, वो मुझे वापस खींच के अर्थ यानी धरती पे ले आती है। अब अर्थ का मतलब क्या है? रियलिटी, यानी कि स्वर्ग तो इमेजिनेशन का पार्ट है, लेकिन धरती पे जब आप जहाँ रहते हो वो रियलिटी, वो आपकी सच्चाई है। Okay, the pain in the echoing cries repeated in his heart, जो आवाज़ों की गूंज थी रोते हुए लोगों की, जो लोग पेन में हैं उन लोगों की आवाज़ों की रोती हुई जो गूंज है वो बार-बार उनके दिल में गूंज रही है, सुनाई दे रही है। The children in famine, victims tortured by oppressors, helpless and old people that became a hated burden to their children. तो कैसे लोगों की आवाज़ें उनके आवाज़ों दिल और दिमाग में गूंज रही है कि भाई छोटे बच्चे हैं, भुखमरी से मर रहे हैं, विक्टिम्स यानी लोग शिकार हो गए हैं किनका, ऑप्रेसर्स का, यानी जालिम लोग, क्रूअल पीपल, इन सारे बेचारे लोगों को, विक्टिम्स को टॉर्चर कर रहे हैं, यानी जुल्म कर रहे हैं, इनको परेशान कर रहे हैं। और जो बेचारे बूढ़े लोग हैं जो अब क्या बन गए हैं अपने बेटों के ऊपर बर्डन, बोझ बन गए हैं अपने बच्चों के ऊपर, तो वो लोग उनके घरों से उनको निकाल के फेंक रहे हैं माँ बाप को। तो इन सब की जो दुख और तकलीफ़ों की जो आवाज़ है वो ऑथर के कानों में गूंज रही है, जिस वजह से वो ऊपर स्वर्ग से लव और नॉलेज छोड़ के दया भावना देने के लिए लोगों के पास आ गए हैं। तो Russell long to elevate the evil and he too suffered. उन्होंने सोचा था कि मैं ये ईविल यानी इन बुरी चीज़ों को धरती से एलिवेट कर दूंगा, यानी कम कर दूंगा, ख़त्म तो नहीं कर सकता था लेकिन कम कर दूंगा, लेकिन कम नहीं कर पाए, जिसकी वजह से उन्होंने खुद ने भी बहुत ज़्यादा सफ़र किया यानी बर्दाश्त किया। He yet respected human life and found it worth living. लेकिन फिर भी ये जो इंसानी लाइफ है, जो इंसानी जन्म है, इसको वो बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते थे और इनको लगता था कि वर्थ लिविंग है, यानी ये धरती जीने लायक है। दोबारा भगवान ने मुझे अगर चांस दिया तो मैं फिर से ये लाइफ जीऊँगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। How have the three passions contributed to the quality of Russell's life? अब ये जो रुसेल हैं, हमारे ऑथर हैं, उनके ये तीन Passions, love, knowledge and pity जो है, उनके तीन Passions ने उनकी लाइफ की क्वालिटी अच्छी करने में कैसे कंट्रीब्यूट किया है, यानी इन तीन Passions का क्या योगदान है रुसेल की life, quality of life improve करने में।
सो द आंसर है the three passions in the Russell's life contributed immensely to its making. तो इमेंसली यानी टू अ ग्रेट एक्सटेंट, बहुत ज़्यादा रोजेल की लाइफ में उनके तीन पैशंस ने उनकी मेकिंग यानी उनकी पूरी पर्सनालिटी इन तीन पैशन से बनी है। He found his life worth living, उनको लगता है कि मेरी लाइफ जीने लायक है, जीने योग्य है, बहुत अच्छी है। And had been given a chance he would life lived it again, और अगर फिर से भगवान ने चांस दिया तो मैं फिर से ये लाइफ को जीऊँगा। It were not just passions but the three morally high behaviours governing his life. तो ये जो तीन पैशंस थे ये केवल हमारे ऑथर के लिए पैशंस कोई जुनून की चीज़ नहीं थी, बल्कि मॉरली हाई बिहेवियर्स थे, यानी सही बिहेवियर्स जो हमेशा मॉरली करेक्ट होते हैं, हमेशा मॉरली राइट होते हैं। यानी लव की फीलिंग भी हमेशा सही डायरेक्शन में, नॉलेज से तो हमेशा आपको अच्छी चीज़ें, ज्ञान की बातें मिलती हैं, और पिटी यानी दया भावना जो दूसरों को दुख तकलीफ देखकर होती है। तो ये तीनों, ये तीनों चीज़ें उनके हर एक एक्शन, उनकी, उनकी लाइफ को गवर्न करके रखा था, यानी रोजेल की लाइफ को कंट्रोल करके रखा था। This gave him directions and were behind all his actions. और इन तीनों पैशंस ने उनको डायरेक्शन दिए कि लाइफ में किस मार्ग, किस दिशा की तरफ जाना है, और जो भी एक्शन लेते थे, जो भी काम करते थे हमारे ऑथर, इन तीन पैशंस के म-, को मद्देनज़र रखते ही लेते थे। Whether it was his relationships with women or fighting against Vietnam War, it was always these three passions that ruled all his actions. जो भी उनकी लाइफ में रिलेशनशिप्स रहे हैं तीन चार औरतों के साथ, लव लाइफ जो भी इनकी रही है, या वियतनाम कंट्री की जब वॉर हुई थी, जब वो उनके लिए खड़े थे लड़ाई में, उनका साथ देने के लिए, जो भी लाइफ में उनका, अ, डिसीजन रहा है, ये, ये जो तीन पैशंस थे इन्होंने हमेशा रूल करा है उनके एक्शंस को, यानी जो भी वो करते थे इन तीन पैशंस को बेस रख के, मद्देनज़र रखते अपने सारे डिसीजंस और एक्शंस लेते थे। Okay, so this was all about our summary and question and answers. I hope आपको summary और question and answers अच्छे से समझ आए होंगे। आप चाहें तो यूट्यूब पर हमारे वीडियोस देख सकते हैं, जो वहाँ ना मिले तो आप वेबसाइट पर जाइए which is magnet brains dot com. जब जाएंगे तो इस तरीके से एक पेज मिलेगा, यहाँ पे ऑप्शन है woven words english का, इस पर क्लिक करिए। जब आप क्लिक करेंगे तो आपको मेरे लिस्ट ऑफ वीडियोस मिलेंगे। यहाँ पे फॉर एग्जांपल आपको सिलेबस ओवरव्यू का वीडियो देखना है तो उस पर क्लिक करिए, एंड जैसे ही आप क्लिक करेंगे मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। And do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel, क्योंकि Magnet Brains free of cost quality education आपके घर तक पहुंचाता है। तब तक के लिए bye bye and take care.